हेलो दोस्तों, अगर आप भी Android यूजर हैं या फिर आप भी स्मार्टफोन यूज करते हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरे ध्यान से देखते रहिए, क्योंकि दोस्तों मैं आज इस वीडियो में आपको टॉप फाइव बेस्ट वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जिससे आप डेली यूज में इस्तेमाल कर पाएंगे। तो दोस्तों इन वेबसाइट का काम क्या है, खासियत क्या है, मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि दोस्तों अगर आपके स्मार्टफोन का इंटरनल स्टोरेज बहुत ही ज्यादा भर जाता है, फुल हो जाता है और आप अलग-अलग एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं कर पाते, यूज नहीं कर पाते हैं, तो दोस्तों इन वेबसाइट को आप इस्तेमाल करके अपने काम को कर पाएंगे। तो दोस्तों वो कैसे कर सकते हैं मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि दोस्तों अगर आपको इंस्टाग्राम यूज करना है और आपके फोन में इंटरनल स्टोरेज बहुत ही ज्यादा भर चुका है और आप इंस्टॉल नहीं कर पा रहे इंस्टाग्राम को, तो दोस्तों यहाँ पे आप इंस्टाग्राम को यूज नहीं कर पाते हैं। लेकिन दोस्तों इस वेबसाइट का काम ही यही है कि यहाँ पे आपको कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप बिना इंस्टॉल किए हुए कोई भी एप्लीकेशन को बहुत ही आसानी से इस्तेमाल कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं कि ये टॉप फाइव कौन सा वेबसाइट है तो आपको इस वीडियो को जरूर ध्यान से देखते रहना है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करना है, और अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आ रहे रेड बटन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को आपको ऑल पे सेलेक्ट कर लेना है, ताकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं the smart series YouTube channel. तो चलिए फिर से कुछ नया ट्राई करते हैं। तो दोस्तों पहला वेबसाइट है एप्सको डॉट पे। दोस्तों जिस तरह से मैं यहाँ पे सर्च करूंगा उसी तरह से आपको सेम सर्च कर लेना है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो वेबसाइट आ चुका है, तो आपको कुछ इस तरीके से सर्च कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे बताता हूँ कि इस वेबसाइट को यूज करके आप क्या काम कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आपके फ़ोन का स्टोरेज फुल हो जाता है और कोई भी एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल करके यूज नहीं कर पाते हैं, तो दोस्तों इस वेबसाइट की मदद से आप कोई भी एप्लीकेशन को बिना इंस्टॉल किए हुए यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ से कोई भी एक एप्लीकेशन को यूज करके बता देता हूँ, और दोस्तों उसी तरीके से आप इंस्टाग्राम, ट्विटर और यहाँ पे जितना भी एप्लीकेशन है सभी को आप यूज कर पाएंगे बिना इंस्टॉल किए हुए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको जो भी एप्लीकेशन को यूज करना आपको उस पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है लॉन्च ऐप, आपको इस पर क्लिक करना है और दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है यहाँ पे लॉन्च हो जाएगा और आप बहुत ही आसानी से इसको यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको स्टार्ट का जो ऑप्शन मिलता है आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे ये गेम है यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस वेबसाइट को यूज कर सकते हैं बिना कोई एप्लीकेशन को इंस्टॉल किए हुए। दोस्तों सेकंड वेबसाइट है M X player dot in. अगर आप इस वेबसाइट को सर्च करते हैं तो यहाँ से आप कोई भी वेब सीरीज, कोई भी मूवी वीडियो को आप बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। तो दोस्तों आप इस तरीके से इन वेबसाइट को यूज करके अपने बहुत ही एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं करेंगे फिर भी आप अपने काम को कर पाएंगे बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत ही अलग-अलग सीरियल मिल जाता है, वेब सीरीज मिल जाता है, बहुत ही सारा मूवीज भी मिल जाता है। तो आप इस तरीके से इस वेबसाइट को यूज करके आप कोई भी मूवीज को बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। दोस्तों थर्ड वेबसाइट क्या है मैं आपको बता देता हूं। अगर आप यहां पे अपने व्हाट्सअप नंबर का यहां पे लिंक जनरेट करना चाहते हैं तो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो यहां पे मैं ये भी बता देता हूं कि इसका फ़ायदा क्या होगा। अगर यहां पे कोई भी आपके नंबर को सेव नहीं करना चाहता और आप किसी से चैटिंग करना चाहते हैं तो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कैसे कर सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैं आपको जो सर्च करके बताऊंगा वही सेम आपको सर्च करना है, कोई भी मिस्टेक आपको नहीं करना है, इसलिए आपको इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखना है। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है। तो यहाँ पे मैंने जितना सर्च किया उतना आपको सर्च करना है, लेकिन यहाँ पे नाइन वन जो आपको ऑप्शन मिलता है वहीं तक आपको सर्च करना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपना नंबर एंटर कर सकते हैं या फिर आप जिसका भी नंबर सेव नहीं करना चाहते और उससे चैटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप नाइन वन के बाद उसका नंबर एंटर कर दें और यहाँ पे सर्च कर दें। और जैसे आप सर्च करते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है कंटिन्यू टू चैट, और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आप अपने व्हाट्सएप में चले जाएंगे और यहाँ पे आपको उसके नाम को सेव भी नहीं करना पड़ेगा, नंबर को भी सेव नहीं करना पड़ेगा और आप बहुत ही आसानी से चैट कर पाएंगे कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों आपको नीचे comment करके बताना है कि ये जो ट्रिक मैंने आपको बताया ये आपको पसंद आ रहा है या फिर नहीं, आप नीचे comment करके अपना राय जरूर शेयर कीजिएगा। और दोस्तों फोर्थ नंबर का वेबसाइट है वो कमाल का वेबसाइट है। अगर आप पबजी लवर हैं या फिर कोई भी गेम आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद है और अगर आप उस गेम के एंटर में अगर आप अपना नाम लिखना चाहते हैं और सेम पबजी के स्टाइल में, तो दोस्तों ये बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे स्क्रीन में देख पा रहे होंगे, यहाँ पे मैंने यहाँ पे पबजी का जो यहाँ पे लोगो है उस पर मैंने यहाँ पे अपना नाम लिख रखा है। तो दोस्तों अगर आप भी कुछ इस तरीके से करना चाहते हैं, अपना नाम लिखना चाहते हैं तो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ मैं जो वेबसाइट के बारे में आपको बताऊंगा आपको सेम वही सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है movie fonts maker dot com. तो यहाँ पे आप ध्यान से देख लीजिए। तो जैसे आप यहाँ पे सर्च करते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। और दोस्तों अगर यहाँ पे आप कोई भी मूवी के स्टाइल में अपना नाम लिखना चाहते हैं तो आप बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है, आप उसके स्टाइल में अपना नाम लिख सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि आप पबजी के स्टाइल में अपना नाम कैसे लिख सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको पबजी का जो बैनर मिल रहा है आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे एक छोटा सा ऐड आ जाता है तो मैं इसको कट कर लेता हूँ। तो जैसे आप पबजी को सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। तो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि आप पबजी के लोगो पे अपना नाम कैसे लिख सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये लोगो पसंद है, यहाँ पे ये जो लोगो दिख रहा है, अगर आपको इस पे अपना नाम लिखना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है योर नेम, या फिर आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारा अलग अलग स्टाइल मिल जाता है। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे इस वॉलपेपर पे अपना नाम लिख के दिखा देता हूँ। तो आपको जो भी वॉलपेपर पसंद आता है आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे मैंने इस पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पे कुछ इस तरह का नया इंटरफेस आ जाता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको अपना नाम एंटर कर देना है, जो भी आपका नाम है आप यहाँ पे एंटर कर दें। तो दोस्तों मैं यहाँ से अपने चैनल का नाम एंटर कर देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपने चैनल का नाम एंटर कर दिया। उसके बाद यहाँ पे आपको जो सबमिट का ऑप्शन मिलता है आपको उस पर क्लिक कर देना है। और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो यहाँ पे बैनर है यहाँ पे क्रिएट हो जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं बैकग्राउंड में यहाँ पबजी लगा हुआ है और यहाँ पे आप नाम भी देख सकते हैं The_Smart_Series.
तो दोस्तों इस तरीके से आप पबजी के लोगों पे या फिर पबजी के बैनर में अपना नाम बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं, एंटर कर सकते हैं। अगर आपको इस इमेज को डाउनलोड करना है तो यहाँ पे आपको डाउनलोड इमेज का जो ऑप्शन मिलता है आपको इस पर क्लिक करना है और ये जो इमेज है डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं पबजी बैनर में अपना नाम लिखने के लिए। दोस्तों जो फिफ्थ नंबर का वेबसाइट है वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का वेबसाइट है। अगर आप बहुत सारे अलग-अलग एप्लीकेशन में गूगल अकाउंट से वेरीफाई करते हैं तो दोस्तों ये जो फिफ्थ नंबर का वेबसाइट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सकता है। अगर यहाँ पे कोई भी अगर आपको डाउट है कि ये जो एप्लीकेशन है आपके ईमेल आईडी को हैक कर सकता है, आपके यूट्यूब अकाउंट को हैक कर सकता है, तो आप इस वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं। इस वेबसाइट के थ्रू आपको बहुत सारा फेक ईमेल आईडी मिल जाएगा और आपको उस ईमेल आईडी का ओटीपी और मैसेज भी मिलेगा। तो दोस्तों इस वेबसाइट को आप कैसे यूज कर सकते हैं कोई भी एप्लीकेशन को वेरीफाई करने के लिए मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे जो सर्च करूंगा वही आपको सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है temp mail dot O R G. तो आपको इसको सर्च कर लेना है और जैसे आप इसको सर्च कर लेते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ईमेल आईडी मिल जाता है। तो आप बहुत ही आसानी से इसको कॉपी कर सकते हैं और कोई भी एप्लीकेशन को वेरीफाई करने के लिए आप इस ईमेल आईडी को यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पे कोई भी ओटीपी मांगता है तो यहाँ नीचे आप स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको इनबॉक्स का जो ऑप्शन मिल जाता है इसमें आपको ओटीपी भी मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं कोई भी एप्लीकेशन को वेरीफाई करने के लिए। तो दोस्तों बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। और दोस्तों आपको नीचे comment करके बताना है कि इन टॉप फाइव वेबसाइट में से आपको कौन सा वेबसाइट ज़्यादा पसंद आया, आप नीचे comment करके जरूर बताइएगा। और अगर आपने अभी तक इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आ रहे रेड बटन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेलेक्ट कर लें ताकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलेगा और आप कुछ नया सीख पाएंगे। तो दोस्तों दोबारा मिलता हूं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।